Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने पिछले एक हफ्ते में जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को लताड़ा है, उसके बाद कई सवाल बिहार के राजनीतिक गलियारों में उठने लगे हैं। बताते चले कि मदरसा में हुए विस्फोट के बाद जीतन राम मांझी ने भारतीय जनता पार्टी को साफ शब्द में कह दिया कि अगर कोई मदरसा पर सवाल उठाता है तो वो देश विरोधी है। अब जब जीतन राम मांझी ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोला है तो कहा जा रहा है कि क्या वाकई में ये बोल जीतन राम मांझी के हैं या फिर उनसे कोई पीछे से बुलवा रहा है। जीतन राम मांझी ने आज बांका मदरसा विस्फोट पर बयान दिया। जीतन राम मांझी ने साफ तौर पे कहा कि मदरसों में आतंकवाद की बात करने वाले देश विरोधी हैं। आगे जीतन राम मांझी ने इसे दलित से जोड़ते हुए कहा कि जब दलित अपनी बात उठाता है तो उसे नक्सली करार दे दिया जाता है। उसी तरीके से जब मुसलमानों के बच्चे मदरसे में पढ़ने जाते हैं तो उन्हें आतंकवादी करार दिया जाता है। ये दलितों और मुसलमानों के खिलाफ सोची समझी साजिश है। जो लोग मदरसों पर सवाल उठा रहे हैं वे देश के दुश्मन हैं। मांझी ने कहा कि बांका में अगर विस्फोट हुआ है तो उसकी जांच होगी, लेकिन उसे आतंकवाद से जोड़ने की बात का वे पुरजोर विरोध करते हैं। हम आपको बता दें कि बांका मदरसा विस्फोट के बाद सबसे ज्यादा बेचैनी बीजेपी में ही पसरी है। बीजेपी के विधायक हरिभूषण ठाकुर बचौल ने कहा है कि मदरसे में आतंकवाद का अड्डा बन गया है, उन्हें तत्काल बंद कराना जाना चाहिए। बीजेपी के कई और नेताओं ने भी मदरसों को लेकर सवाल खड़े किए हैं। शुरू से ही बीजेपी मदरसों को लेकर सवाल उठाते रही है। मांझी ने मदरसों को लेकर बीजेपी के स्टैंड के खिलाफ खुला मोर्चा खोल दिया है। बीजेपी पर ताबड़तोड़ हमला कर रहे मांझी एक दिन पहले यानी बुधवार को मांझी की पार्टी हमने बीजेपी पर नीतीश कुमार की सरकार को अस्थिर करने की साजिश रचने का आरोप भी लगाया था। मांझी की पार्टी ने कहा था कि बांका में विस्फोट पर सवाल उठाने की मंशा यही है कि नीतीश कुमार की सरकार डंवाडोल किया जाए, लेकिन हम पार्टी ऐसा नहीं होने देगी। उससे पहले दलितों पर मुसलमानों के अत्याचार के मसले पर भी जीतन राम मांझी ने बीजेपी को जमकर खरी खोटी सुनाई थी। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल समेत पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं ने दलितों पर मुसलमानों के अत्याचार का आरोप लगाया था। संजय जायसवाल ने चंपारण में मुसलमानों द्वारा दलित के साथ किए गए अत्याचार के कई उदाहरण दिए थे। बीजेपी कोटे से राज्य सरकार में मंत्री जनक राम ने बाकायदा पत्र लिखकर गोपालगंज और जमुई में नाबालिग दलित लड़कियों को अगवा कर उनका धर्म परिवर्तन कराने और उनसे निकाह करने की बात कही थी। वहीं पूर्णिया में बयासी के दलित टोले पर मुसलमानों के हमले को भी बीजेपी ने बड़ा मुद्दा बनाया था। जीतन राम मांझी ने कहा था कि पूर्णिया की घटना के बाद वहां के मुस्लिम समाज के लोगों ने दलितों का काफी मदद की है। इससे साबित हो गया है कि दलित मुस्लिम एकजुट हैं। दलित मुस्लिम एकता से जिन लोगों के पेट में दर्द हो रहा है वही बिहार सरकार के ऊपर उंगली उठा रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ जहां मांझी बीजेपी पर ताबड़तोड़ हमला कर रहे हैं, वहीं नीतीश कुमार में उतना ही ज्यादा प्यार दिखा रहे हैं।
मांझी ने कोरोना के वैक्सीन पर प्रधानमंत्री की तस्वीर होने पर भी सवाल उठाते हुए उस पर मुख्यमंत्री की तस्वीर लगाने की मांग कर दी थी। जीतन राम मांझी नीतीश कुमार के हर फैसले की तारीफ करने में लगे हैं। सियासी गलियारे में सवाल ये उठ रहा है कि जीतन राम मांझी खुद बोल रहे हैं या उनसे बुलवाया जा रहा है। सूत्रों की माने तो जीतन राम मांझी इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री आवास से डायरेक्ट संपर्क में हैं। दिलचस्प बात यह है कि वैसे तमाम मुद्दों पर जीतन राम मांझी बोल रहे हैं जो बीजेपी के खिलाफ है, जिससे जेडीयू को परेशानी होती है। यानी अगर किसी मामले में बीजेपी के स्टैंड से जेडीयू को परेशानी हो रही है तो जीतन राम मांझी भाजपा को जवाब देने मैदान में आ जाते हैं। सियासी जानकारों की माने तो मांझी बोल नहीं रहे हैं, बल्कि बुलवाए जा रहे हैं। हम पार्टी के एक नेता के मुताबिक अगले साल यानी 2022 में मांझी को विधान परिषद के चुनाव में कुछ एडजस्टमेंट का भी आश्वासन मिला है। वहीं ट्रांसफर पोस्टिंग में भी उनकी सिफारिश को पर्याप्त तवज्जो दिया जा रहा है। पूर्व सीएम होने के नाते जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार से कई सुविधाओं की मांग की थी, उनमें से ज़्यादातर पूरी कर दी गई है। लिहाजा चर्चा यह है कि नीतीश कुमार बीजेपी को जवाब खुद नहीं दे सकते तो मांझी से बुलवा रहे हैं। हालांकि जीतन राम मांझी ने किसी के इशारे पर बोलने की बात से इनकार किया है। उन्होंने कहा है कि वे जो बोलते हैं वे अपने मन से बोलते हैं, उन्हें कोई प्रेरित नहीं कर रहा।